प्यारे बच्चों, मैं डॉक्टर श्रीकांत व्यास आप लोगों का स्वागत करता हूँ हमारे YouTube चैनल ई स्कूल में। आज हम बीकॉम सेकेंड ईयर का नया वीडियो लेके आए हैं। बीकॉम सेकेंड ईयर के जो पार्ट आपके सैलरी हेड चल रहा है और इनकम टैक्स में एट्थ वीडियो ये हमारा है। तो एट्थ वीडियो हो गया, सैलरी हेड स्टार्ट हो चुका था। आज हम पढ़ेंगे सैलरी हेड का पार्ट थर्ड। चूँकि सैलरी हेड बहुत बड़ा है, इसमें बहुत सारे पार्ट्स आने वाले हैं अभी तक, तो आज हम पढ़ेंगे बहुत इंपॉर्टेंट रूल जिसका नाम है Gratuity. तो स्टार्ट करते हैं। देखिए इधर, देखिए सबसे पहले मैंने कहा वीडियो एट नंबर है, पार्ट सैलरी हेड जो है उसका पार्ट थर्ड हम आज देखने वाले हैं। हेडिंग हमारी रहेगी Gratuity, उपदान, हिंदी शब्द इसका होता है उपदान, Gratuity. तो इसके बारे में शॉर्ट में मैं आपको बता दूं, फिर हम लाइन टू लाइन अपने एज पर द रूल्स पढ़ेंगे। देखिए Gratuity क्या होता है, जब कोई व्यक्ति लगातार किसी ऑर्गेनाइजेशन में काम करता है तो उस काम के कारण से फॉर लॉन्ग सर्विस उसको जब वो रिटायर होता है तब उसको एक साथ पैसा दिया जाता है जिसका नाम होता है उपदान या Gratuity. Income tax में Gratuity के क्या नियम है, अगर किसी व्यक्ति को जो सैलरीड पर्सन है, देने वाला कौन है, एम्प्लॉयर, और मिलता किसको है, एम्प्लॉय को, तो ये रिलेशन इसमें भी आता है। इसलिए उसको टैक्स लगाना है नहीं लगाना है, क्या-क्या परिस्थितियाँ होती हैं उनके बारे में ये टॉपिक है। तो आज का हमारा टॉपिक है Gratuity. ओके, चलिए अब टू द पॉइंट बात करते हैं। सबसे पहले आप देखें यहाँ पे, इसमें आपके दे रखा है कि Gratuity की जो कैलकुलेशन है, जो बेस कैलकुलेशन है, वो किस तरीके से की जाती है। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे आपके लेता हूँ ये हेडिंग। आप देखें आपकी स्क्रीन पे है, पूरे अच्छे तरीके से दिखाई दे रही है, आप इसको देख सकते हैं। मैं इंग्लिश मीडियम में मैंने लिखा है, लेकिन मैं इसको एक्सप्लेन हिंदी मीडियम में कर दूंगा, तो दोनों के लिए ये अपना काम अच्छे से हो जाएगा। सबसे पहले देखिए टू द पॉइंट पढ़ते हैं। Gratuity is a retirement benefit, यानी क्या हो गया, Gratuity एक रिटायरमेंट बेनिफिट है given by the employer to the employee. Employer के द्वारा दिया जाता है किसको, एम्प्लॉय को, in consideration of past services. मैंने कहा ना लॉन्ग टाइम सर्विस पीछे रहती है, तो उस पास्ट सर्विस के लिए दिया जाता है। और ये जो सेक्शन है वो सेक्शन टेन ब्रैकेट में टेन, ठीक है, तो टेन टेन हो गया। Deals with the exemptions from the gratuity income, यानी Gratuity इनकम की जो छूट है उससे रिलेट करता है टेन टेन।
Such exemption can be claimed by a salaried assessee. यानी इस तरह की जो छूट है वो केवल वो ही व्यक्ति ले सकता है जो सैलरी हेड के अंतर्गत आता है। यानी अगर कोई व्यक्ति सैलरी हेड के अंतर्गत नहीं आता है तो वो इसमें छूट के लिए अप्लाई नहीं कर सकता है। Gratuity received by an assessee other than employee shall not be eligible for the exemption under section 10(10। ये कहना चाहता है कि यदि कोई व्यक्ति अन्य कोई है और उसे Gratuity मिली है लेकिन वो, अ, एम्प्लॉय नहीं है, तो ऐसी स्थिति में उसको हम क्या करेंगे कि टैक्सेबल इसके अंतर्गत वो छूट प्राप्त नहीं कर सकता है। जैसे वो क्या कहता है, Gratuity received by an agent of L I C. L I C का कोई एजेंट है और उसको Gratuity मिल रही है, तो यहाँ पे एल आई सी एजेंट और एल आई सी के बीच में एम्प्लॉयर और एम्प्लॉय का रिलेशन नहीं है, नहीं है तो उसको ये छूट नहीं मिलेगी 10-10 में। Is not eligible for the exemption under section 10(10 as agent are not employee of LIC of India. बहुत सिंपल सी बात इसमें कही कि पास्ट सर्विस के लिए जो पैसा एक व्यक्ति को उसके रिटायरमेंट पे मिलता है तो वो Gratuity कहलाता है, और Gratuity जब एम्प्लॉयर से मिलती है तो वो धारा 10-10 के अंतर्गत उसकी छूट प्राप्त करने के लिए एलिजिबल है। ये हो गया बेसिक कंसेप्ट Gratuity क्या होती है। अब हम आगे बढ़ते हैं, देखते हैं इसके आगे की बात क्या है। ये आपके सामने Gratuity की जो टोटल कंडीशंस बनती हैं, क्या-क्या कंडीशन है उसके बारे में देखते हैं। तो सबसे पहले आप देखें Gratuity जो है उसमें case 1, case B, case C, case D और केस ई, पांच तरह की स्थितियां बनती हैं, ए, बी, सी, डी और ई। पहली क्या है, A, during continuous continuation of service, यानी अगर आप सर्विस कर रहे हैं तो सर्विस के कंटिन्यूएशन में, सर्विस के दौरान ही अगर आपको मिलती है, ठीक है, तो सर्विस के दौरान मिले, ये आपका ए हो गया। अब उसके बाद में आपके आता है ऑन टर्मिनेशन ऑफ सर्विस, यानी जब आपकी सेवाएँ समाप्त हो जी-, हो जाएं, यानी टर्मिनेशन हो जाए सर्विसेज का, तो क्या होता है। तो इसमें दो तरह की स्थिति बनती है, by government employ case B, यानी अगर गवर्नमेंट एम्प्लॉय है रिटायरमेंट पे उसको मिले तो ये केस बी कैटेगरी में आएगा। और अदर एम्प्लॉय, अदर एम्प्लॉय का मतलब जो गवर्नमेंट नहीं है वो अदर एम्प्लॉय हो गया, तो अदर एम्प्लॉय जो है उसमें केस सी और केस डी दो बनेंगे। केस सी क्या है, Covered by the payment of gratuity act, यानी Gratuity एक्ट 1972 है, याद रखना 1972 Gratuity एक्ट। तो यदि प्राइवेट कर्मचारी है तो उस पर Gratuity एक्ट यदि अप्लाई होता है तो कंडीशन सी हुई, और non covered by the payment of gratuity act यानी Gratuity एक्ट अप्लाई उस पर नहीं होता है तो केस डी के अंतर्गत आएगा। अब प्रश्न यहाँ पे उठता है कि Gratuity एक्ट कब लागू होता है और कब नहीं होता है। तो शॉर्ट में इतना सा समझ ले, यदि कोई कंपनी है तो उस पर लागू होगा, 10 से ज़्यादा कर्मचारी किसी जगह पे काम करते हैं तो उस पर लागू होगा। अब हमारे लिए ये है कि अपने को प्रश्न में या तो वो कंडीशन देगा या वो अपने को ये बता देगा कि Gratuity एक्ट अप्लाई हो रहा है या नहीं हो रहा है। तो सी और डी स्थिति Gratuity एक्ट के बारे में प्राइवेट कर्मचारी के बारे में हो गई। और थर्ड जो है वो है received after the death of employee, ये केस ई हो गया। यानी अगर कोई किसी एम्प्लॉय की डेथ हो जाती है तो उसके बाद में जब उसको पैसा मिलता है तो उसके रिगार्डिंग क्या रोल है। तो प्यारे बच्चों, ये पांच बातें बहुत महत्वपूर्ण हैं। पहली, Gratuity इन सर्विस मिले। दूसरी, टर्मिनेशन यानी जब सेवाएं समाप्त हो जाएं टर्मिनेशन ऑफ सर्विसेज पे मिले। इसमें आपके केस बी, सी और डी तीन आ गए। बी है गवर्नमेंट एम्प्लॉय, सी है प्राइवेट और Gratuity एक्ट लागू होना, और डी है प्राइवेट और Gratuity एक्ट लागू नहीं होना। और एक और कंडीशन होगी आफ्टर डेथ, अगर आपके पैसा मिलता है Gratuity का किसी व्यक्ति को, तो ये कंडीशन होगी ई। ये पांच कंडीशन के नियम जो हैं वो आज हम सीखेंगे, उसकी प्रैक्टिस करेंगे। है ना इंटरेस्टिंग, अच्छा लग रहा है। Gratuity की यहाँ तक की बातें आप लोगों को याद रखनी है। अब आगे बढ़ते हैं, देखते हैं आगे क्या है इसमें। ये यहाँ पे सबसे पहले केस ए पढ़ते हैं। केस ए क्या था? यदि सर्विस के दौरान आपको पैसा मिले Gratuity का, तो देखिए यहाँ पे मैं इसको अंडरलाइन करते हुए ले लेता हूँ। Gratuity received during continuation of services, यानी आपकी नौकरी जारी है, आप नौकरी में ही हैं, फिर भी आपको पैसा मिल जाए इन सर्विस, तो वो कहता है gratuity received during the continuation of services is fully taxable. यानी अगर आप नौकरी कर रहे हैं तो नौकरी के दौरान आपको पैसा मिलेगा Gratuity का, तो वो फुल्ली टैक्सेबल होगा, यानी हमेशा जितना भी पैसा मिला उस पर टैक्स लगेगा। In the hands of the employee, employee को जब वो पैसा मिल जाता है, वेदर गवर्नमेंट और नॉन गवर्नमेंट एम्प्लॉय, चाहे वो किसी भी तरह का एम्प्लॉय हो, यानी सरकारी कर्मचारी हो या गैर सरकारी कर्मचारी हो, दोनों ही स्थिति में during the service gratuity payment होता है तो वो आपके कंप्लीटली फुल्ली टैक्सेबल है। केस ए टैक्सेबल है।
क्लियर? याद रखना है। जितनी भी बातें इसमें आज बताई जा रही हैं आपको ऑन टिप्स याद होनी चाहिए। इनकम टैक्स लॉ का बेस है, आपको एक एक चीज़ याद करनी पड़ेगी। आगे बढ़े, अब देखते हैं केस बी। केस ए हो गया, ये रहा आपका केस बी। केस बी क्या है हमें पता है। केस बी होता है टर्मिनेशन ऑफ सर्विसेज, और टर्मिनेशन ऑफ सर्विसेज में गवर्नमेंट जब एम्प्लॉय हो जाए तो case B, termination of services, uh, gratuity act हो तो आपके हो गया सी, और Gratuity एक्ट ना हो तो हो गया डी, है ना। तो ऐसे याद रखना है आप लोगों को। तो Gratuity केस बी में है gratuity received at the time of termination of services by the government employee, gratuity received at the time of termination of service by the government employee is fully exempted from tax under section दस दस एक। बहुत सिंपल सा रूल है, यदि गवर्नमेंट एम्प्लॉय रिटायर होता है, रिटायरमेंट पे उसको Gratuity का पेमेंट मिलता है तो कंप्लीटली टैक्स फ्री है, एग्जम्प्टेड है। एग्जम्प्टेड का मतलब टैक्स फ्री होता है अंडर सेक्शन दस दस एक के लिए। ओके, टैक्स पॉइंट इसके बारे में क्या है? Government employee here includes employee of the central यानी केंद्र सरकार एंड द स्टेट गवर्नमेंट, ठीक है, और लोकल अथॉरिटी, तीन चीज़ों के लिए। लोकल अथॉरिटी का मतलब नगर पालिका, नगर निगम होता है, but doesn't include employ of statutory corporation. कोई अन्य संस्था होगी तो वो गवर्नमेंट के नहीं मानी जाएगी। यहाँ पे तीन बातों से इसने लिया है, central government, state government and local authority. Clear? ये आपका हुआ case B. Government employ retirement पे Gratuity यदि मिले टैक्स फ्री है। आप याद रखें, कोई भी व्यक्ति गवर्नमेंट एम्प्लॉय रिटायर होगा, Gratuity मिलेगी, टैक्स फ्री है, बस। नेक्स्ट, अब हम बढ़ते हैं केस सी की तरफ। देखिए ये रहा सी, आ, थोड़ा सा यहाँ लग। अब आपके इस सी केस में क्या कहता है, हमें, हमें पता है इन केस सी क्या है। सी है प्राइवेट कर्मचारी, रिटायरमेंट पे और Gratuity एक्ट लागू होता है, तीन बातों से। तो gratuity received at the time of termination of services by non government including foreign government, यानी कोई विदेशी सरकार में है तो भी वो नॉन गवर्नमेंट मानना है यहाँ पे। Employ covered by the payment of Gratuity Act, Payment of gratuity act में कवर्ड होता है, यानी मैंने कहा नियम लागू होने पर। इसके आ, हमारे जो क्वेश्चन हिंदी में लिखा हुआ होता है तो उसमें लिखा होता है कि Gratuity एक्ट लागू होने पर, और दूसरा या कंडीशन में होगा Gratuity एक्ट लागू नहीं होने पर। तो Gratuity एक्ट लागू होता है, प्राइवेट कर्मचारी है तो ये आपके केस सी बन जाएगा। ठीक है, तो इसमें वो आपके सेक्शन कौन सा हो गया, दस दस सेकंड में। इसमें ये कहता है, ये तीन अपने को दे रखा है, तो उसके लिए वो कहता है इन सच केस, इस केस में minimum of the following shall be exempted from the tax under section ten ten second. यानी ये जो तीन अमाउंट दे रखी है, इन तीन में से जो मिनिमम है वो एग्जम्प्टेड होगी। यानी आपको ये तीन बातें आपको याद इसमें रखनी है। क्या है, अब देखते हैं इसको। ये तीन बातें हैं। सबसे पहले एक्चुअल Gratuity रिसीव्ड, आपको वास्तव में Gratuity का कितना पैसा मिला। नंबर दो, बीस हज़ार, बीस लाख रुपए, ये मैक्सिमम अमाउंट होती है ट्वेंटी लाख रुपीज़, ओके। और थर्ड है fifteen working days, fifteen working days salary, यानी पंद्रह दिन का वेतन for every completed year of service, जितने आपने कंप्लीटेड ईयर्स थे सर्विस के उसको लेना है। तो इस बात को समझें कैसे, तो उसके लिए ये आपके अर्थमेटिकली हमने इसको ले लिया है। पंद्रह दिन का मतलब होता है पंद्रह बट्टे छब्बीस, पंद्रह दिन हो गए, छब्बीस एक महीने में जो वर्किंग डेज है वो ट्वेंटी सिक्स हो गए, चार संडे लिए जाते हैं बेस मान लो आप, तो चार दिन को छोड़कर यानी अपने हो गया पंद्रह बट्टे छब्बीस, इसको ऐसे याद रखना है। ये इंटू का निशान है, क्लियर। इंटू किससे करना है, कंप्लीटेड ईयर ऑफ सर्विसेज, उसने कितने साल नौकरी करी वो ईयर्स यहाँ पे लेने हैं। और इंटू, फिर से इंटू क्या करना है, सैलरी पर मंथ, पीएम का मतलब हो गया पर मंथ। तो ये आपका ये जो थर्ड पॉइंट है उसका फॉर्मूला ये कहता है कि इस तरीके से बनेगा, यानी पंद्रह बटे छब्बीस into completed year of service into salary per month. Clear. आगे बढ़ते हैं, इसको भी डिकोड करना है अपने को कि ये क्या होता है। जो जो चीज़ें आ रही हैं वो आप इसको साथ में देखते जाएं और स्क्रीनशॉट लेते जाएं। मैं यहाँ तक इसको ले लेता हूँ। देखिए इस बात को और एक्सप्लेन कैसे करता है वो। Completed years of service includes any fraction of excess of six month, like seven years nine month will be treated as eight year. वो ये कहता है कंप्लीटेड सर्विस का मतलब है कि यदि छः महीने से ऊपर निकल जाए तो उसको आप पूरा साल मान लीजिए। जैसे वो कहता है सात साल नौ महीने, seven years nine month will be treated as eight years. क्यों? क्योंकि नौ महीने छः महीने से ऊपर हो गया। यानी आप ये कह दें कि साढ़े सात होता है तो उसको साढ़े सात नहीं लिखना है, आठ लिखना है, तो ये एट ईयर्स हो गया। सात साल पाँच महीने, तो इसमें आधा से कम हो गया, तो ऐसी स्थिति में month will be treated as seven years, यानी सात साल पाँच महीने को अपने को सात साल ही लेना है क्योंकि वो छः महीने नहीं हुए। Seven years six month will be treated as seven, ये भी बहुत मतलब क्लियर कर दिया कि एग्जैक्ट छः महीने हों तो क्या करना है, तो ऐसी स्थिति में आपको सेवन ही लेना है, उसको एट नहीं करना है। एट होगा छः महीने से एक दिन ऊपर, यानी आप इसको ऐसा समझ लें एक सौ बयासी दिन, छः महीने का मतलब एक सौ बयासी दिन है, तो एक सौ बयासी दिन से ऊपर हो जाए तो उसे अगला पूरा साल मानना है, अदरवाइज उसे पूरा साल नहीं मानना है। तो यहाँ पे ये जो कंप्लीटेड ईयर्स ऑफ सर्विसेज की जब आप काउंटिंग करेंगे तो याद रखना है छः महीने से ऊपर होने पर उसे पूरा साल मान लेना है। ओके, एक एग्जाम्पल मैं आपसे पूछता हूँ। जैसे मान लो किसी व्यक्ति ने नौकरी करी और उसकी नौकरी तीस साल सात महीने हुई, तो आप कंडीशन सी में उसे क्या मानेंगे? तो उसका आंसर क्या होगा? तीस साल सात महीने, इसका आंसर हो जाएगा इकतीस वर्ष, thirty one year completed service हो जाएगा। ओके, आगे बढ़ते हैं। उसके बाद में यहाँ पे लिखा है सैलरी पर मंथ, है ना, तो इस सैलरी का मतलब यहाँ पे दिया हुआ है। सैलरी का मतलब होगा सैलरी हेयर मीन्स, यानी सैलरी का मतलब यहाँ पे है basic salary DA last drawn, यानी बेसिक सैलरी और डीए दोनों जोड़कर आपको सैलरी माननी है। Clear? Basic salary plus DA दोनों जोड़कर लास्ट ड्रॉन मतलब जो लास्ट में आपकी सैलरी थी वो उस महीने की सैलरी लेनी है, रिटायरमेंट के टाइम उसकी सैलरी क्या थी। ये आपके सारी कंडीशन इसमें आ गई है। आगे देखते हैं, ये दो पॉइंट और दिए हैं, वो इसी के पार्ट हैं। वो कहता है in case of an employee of a seasonal establishment, यानी जो सीजनल बिजनेस होते हैं या ऑर्गेनाइजेशन होते हैं जो सीजन वाइज वर्क करते हैं, उनमें पंद्रह दिन जो होते हैं, fifteen days shall be replaced by seven days, यानी पंद्रह बट्टे छब्बीस की जगह पे आपको उसमें इस तरह का अगर कोई सर्विसेज दे रखा हो तो आपको उसमें क्या लेना है, सात बट्टे छब्बीस ले लेना है। कंडीशनल है, आपको ध्यान रखना है, इस नियम को उपयोग में बहुत ज़्यादा इतना नहीं आता है।
उसी तरह से in case of a piece rated employees, यानी जिनको वस्तु बनाने के आधार पर पेमेंट किया जाता है, पीस रेटेड एम्प्लॉय का मतलब वस्तु, एक वस्तु बनाओगे पाँच रुपये, दो बनाओगे, इस तरह की अगर कोई नौकरी है तो वहाँ पे fifteen days salary would be computed on the basis of average of total wages. वहाँ पे पंद्रह दिन का जो वेजेज है वो दिया जाएगा। वो होगा कैसे उसके बारे में बोलता है, एक्सक्लूडिंग निकालते हुए wages paid for over time, over time को छोड़ देना है, received for three period of three months immediately preceding the termination of his employment. यानी अगर इस तरह से पेमेंट है, यानी पीस रेटेड एम्प्लॉय है, तो पीस रेटेड यदि अगर वो है तो आप उसके तीन महीने की सैलरी, जो जस्ट पीछे के तीन महीने की सैलरी है वो ले लो और उसकी एवरेज से पंद्रह दिन की सैलरी आपको उसमें लेनी है। ये दो कंडीशन आप ये समझें कि किसी प्रश्न में हो तो अपने को इसको अप्लाई करना है। जनरली इस तरह की सिचुएशन हमारे बीकॉम लेवल पे नहीं पूछी जाती क्योंकि ये कॉमन नहीं है, अगर हो तो कोई दिक्कत नहीं है, आप इस रूल को ध्यान में रखेंगे। तो ये हमारा रूल हुआ कंप्लीट। अब एक बार आप इसको थोड़ा सा, मैं चाहता हूँ कि आप एक बार वापस इसको रिवाइज कर लें, फिर हम इसके आगे बढ़ेंगे। कंडीशन सी वापस देख रहे हैं। कंडीशन सी तब होती है जब एक व्यक्ति रिटायर होता है, वो प्राइवेट कर्मचारी होता है और Gratuity एक्ट लागू उस पर होता है। तो ऐसी स्थिति में तीन अमाउंट कैलकुलेट की जाती है। उन तीन अमाउंट कैलकुलेशन में पहले रिसीव्ड कितना हुआ Gratuity, अधिकतम 20 लाख हो जाएगा और फॉर्मूला हो जाएगा पंद्रह बट्टे छब्बीस into completed year of services into salary per month. ये अपने को फार्मूला लेना है। इन तीनों की जो अमाउंट आएगी वो तीनों में से जो भी कम होगी वो एग्जम्प्टेड होगी, तो जितना मिला था उसमें से एग्जम्प्टेड घटा देंगे तो जो शेष बचा वो हिस्सा टैक्सेबल हो जाएगा। और सैलरी हेड में अपने को हर चीज़ में यही तय करना होता है कि टैक्स, टैक्स कितने पे लगेगा, कितने पे टैक्स लगना चाहिए, वो अमाउंट अपने को कैलकुलेट करनी होती है। क्लियर? आगे बढ़ते हैं। बाकी सारी चीज़ें इसमें वही है, कंप्लीटेड ईयर्स छः महीने का ध्यान रखना है, छः महीने से ऊपर होते ही पूरा साल ले लेना है। ये पूरा पूरा रूल आप तीन पॉइंट याद कर लें और कुछ नहीं है इसमें। सैलरी में आपको बेसिक सैलरी और डीए लेना है। ये जो है ना, ये पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट होता है, याद रखना है, इंपॉर्टेंट पॉइंट है। सैलरी में बेसिक सैलरी और डीए लेना है। अब इसका एक एग्जाम्पल देखते हैं। ओके, तो एग्जाम्पल आपके सामने एक छोटा सा एग्जाम्पल हमने लिया है ताकि इस बात को हम कैसे कैलकुलेशन तक लेके आएंगे वो हम सीखेंगे। सबसे पहले देखो, अशोक, An employee of ABC limited, तो लिमिटेड है मतलब प्राइवेट कंपनी में नौकरी करता है, ये भी इसमें इंडिकेट होता है, तो प्राइवेट एम्प्लॉय हो गया। रिसीव्स दो लाख पाँच हज़ार रुपये एज Gratuity, उसको मिला कितना, जिसको हम पहला पॉइंट कहते हैं ना रिसीव्ड, दो लाख पाँच हज़ार रुपये under the payment of Gratuity Act 1972। Gratuity Act के अंतर्गत आता है, तो तीन बातें मैच हुई, प्राइवेट है, रिटायरमेंट पे पैसा मिल रहा है और 1972 लागू होता है। ये तीन बातें आ जाए तो कंडीशन सी हो गई, और सी का रूल हमने देखा था पंद्रह बट्टे छब्बीस इंटू मंथली सैलरी और इंटू आपकी कंप्लीटेड ईयर ऑफ सर्विसेज, छः महीने का ध्यान रखना है। उसकी वो कहता है he retires on tenth September 2019 after rendering services of 35 years and 7 months. अब आप देखो 35 साल और 6 महीने, तो अपने इसको क्या मानेंगे, 35 साल और 6 महीने से ऊपर है, 7 महीने हो गए ना, तो ये हो गया 36 ईयर्स हम उसकी सर्विस मान लेंगे। ओके, अब उसके बाद में वो कहता है द लास्ट ड्रॉन सैलरी, यानी अंत में जो उसकी तनख्वाह थी वो सत्ताईस सौ रुपये पर मंथ थी, दो हज़ार सात सौ रुपये पर मंथ के हिसाब से उसको सैलरी मिलती थी। Calculate the amount of gratuity taxable to, uh, chargeable to the tax. तो ये अपने को बताना है कि कितनी Gratuity पे टैक्स लगेगा। ये आपका क्वेश्चन हो गया। तो आप जो, जो पढ़ रहे थे तो आपके दिमाग में ये प्रश्न आ रहा था कि इसका क्वेश्चन कैसे बनेगा, तो आपके सामने क्वेश्चन आ गया है, आप इसको देखें। इस तरह से ही Income tax में क्वेश्चन बनते हैं। या अपने को एक कंडीशन दी हुई होती है, उस कंडीशन को लॉ के बेस पे कैलकुलेट करके उसको बताना होता है कि कितने पे टैक्स लगेगा और कितने पे टैक्स नहीं लगेगा। इतना ही तो बताना है, यानी इनकम बतानी है। आगे बढ़ते हैं, इसका सॉल्यूशन देखिए, मैंने करके रखा है ताकि समय कम से कम लगे। ये रहा आपके सामने। सबसे पहले आप देखें इसमें ऊपर हेडिंग हमने लिखी है computation of taxable gratuity of mister Ashok for assessment year 2020-21। ये अपने को हर बार लिखना होगा, ये ध्यान रखना है। पर्टिकुलर ऑफ डिटेल अमाउंट, यानी किस तरह से उसको हमें सॉल्व करना है। सबसे पहले ऊपर ही ऊपर आप लिखेंगे कितनी Gratuity मिली, तो आपको पता है दो लाख पाँच हज़ार रुपये Gratuity मिली थी, ये यहाँ पे हमने लिख दी। इस तरीके को याद रखें, ऐसे ही अपने लोगों को ये लिखना होता है। फिर उसके बाद में अब आपको इसमें से लेस करना है मिनिमम ऑफ द फॉलोइंग। तीन बातें थी ना टेन टेन सेकेंड में, तो वो कहता है minimum of the following is exempted as per the section दस दस सेकेंड। उसमें तीन पॉइंट थे। पहला Gratuity रिसीव्ड, ये रहा दो लाख पाँच हज़ार, सही है ना, ये रहा।
दूसरा हो गया स्टैट्यूटरी अमाउंट, यानी संवैधानिक जो अमाउंट होती है इसको हम मैक्सिमम अमाउंट बोलते हैं, वो हो गई 20 लाख, अधिकतम उसको मिल सकते हैं। और थर्ड हमारा रूल पंद्रह बटे छब्बीस into completed service into salary, बहुत सिंपल है। तो पंद्रह बटे छब्बीस रूल में है और नौकरी इसकी छत्तीस साल हो गई थी, इंटू में छत्तीस साल लेना है, छत्तीस हुई पैंतीस साल सात महीने, तो पैंतीस साल सात महीनों का मतलब हो गया छत्तीस, और सैलरी उसके पर मंथ की जो लास्ट में थी वो अपने को लेनी है। इसमें डीए वगैरह अलग से नहीं दिया हुआ, तो अपने तो जो दिया है उसके हिसाब से सॉल्व करें। इन तीनों का मल्टीप्लाई करेंगे तो वो आपके आया छप्पन जीरो सतहत्तर। ये इन तीनों में से जो कम है, मिनिमम ऑफ द फॉलोइंग जो है ना, लेस क्या करना है, जो तीनों में सबसे कम है, तो तीनों में सबसे कम ये है, इसको यहाँ पे लिख देंगे और इसमें से इसको घटा देंगे। घटा देंगे तो यहाँ पे घटाने पर टैक्सेबल Gratuity जो है वो आ जाएगी एक लाख अड़तालीस हज़ार नौ सौ तेईस रुपये। अब आप देखें बहुत सिंपल सी कैलकुलेशन है, ज़्यादा दिक्कत नहीं है, आराम से समझ में आती है। और ये कंडीशन सी थी जिसके अंतर्गत तीन बातें होती है, प्राइवेट कर्मचारी होना चाहिए, रिटायरमेंट पे पैसे मिलने चाहिए और उन्नीस सौ बहत्तर Gratuity एक्ट लागू होना चाहिए। ओके, आसान था। अब आगे बढ़ते हैं, स्क्रीनशॉट लेते जाएं, याद करते जाएं क्या चल रहा है। अब केस डी, केस डी आप लोगों को पता है, प्राइवेट एम्प्लॉय हुए, रिटायरमेंट पे पैसा मिलता है और Gratuity एक्ट लागू नहीं होता है। ये तीन बातें होती हैं। आप देखें, gratuity received at the time of termination of services by non government employee, आ गई ना, रिटायरमेंट पे नॉन गवर्नमेंट को मिलती है। और इसमें आपके लिखता है not covered under the payment of Gratuity Act, तो नॉट शब्द आ गया, तीनों कंडीशन हो गई, ये केस डी हो गया। टोटल ए से लेके ई तक पांच कंडीशन सीखनी है अपने को, चौथी कंडीशन में हम आ गए हैं यहाँ तक। यहाँ तक की सारी बातें मैं उम्मीद करता हूँ आप लोगों को अच्छे से याद हो गई है। आगे, gratuity received at the time of termination of services by non government employee being not covered under the payment of the Gratuity Act shall be exempted under section from section ten ten third, यानी इसका जो नियम है वो दस दस तीन के अंतर्गत अपने को पढ़ना है। और वो एग्जम्प्ट कितनी होगी, exempted to the extent of lower of the following, यानी वही सेम इन तीनों में से जो कम है वो आपके एग्जम्प्टेड होगी। एग्जम्प्टेड का मतलब होता है कर मुक्त।
ओके, तो कर मुक्त जो है वो तीनों में से जो कम है वो होगी। आगे बढ़ते हैं, तीन रूल देखते हैं। ये यहाँ पे पहला सेम है, कोई चेंज है क्या पिछली बार में? पिछले में भी यही था, अमाउंट रिसीव्ड Gratuity की। सेकंड पॉइंट सेम है, यानी फर्स्ट और सेकंड पॉइंट दोनों में ही सेम है। अंतर यहाँ पे आएगा थर्ड पॉइंट, एक बट्टा दो। यहाँ पे एक बट्टा दो कह सकते हैं या इसे आप पंद्रह बट्टे तीस भी कह सकते हैं। तो एक बट्टा दो हो जाएगा इसको काटने से, तो पंद्रह बटे तीस या एक बटे दो। तो आप इसको पहला पॉइंट इनटू करना है क्या, कंप्लीटेड ईयर ऑफ सर्विसेज, तो वही सेम बात हो गई। और एवरेज सैलरी, ये इंपॉर्टेंट है। एवरेज शब्द जो होता है उसका मतलब होता है ten month average, ten month average salary होता है। ये अभी हम देखेंगे इसमें। तो इसका रूल हुआ एक बटे दो into completed services into average salary, याद रखना है। पिछले वाले में थे लास्ट सैलरी, है ना, और इसमें होगी average salary. There is a difference. क्या है note, while calculating computed, uh, completed year of services, ignore any fraction of year. Ignore क्या करना है, इग्नोर। इस बार अगर आपके ऊपर कितने भी महीने हो उनको छोड़ देना है, उसको अपने को नहीं लेना है। ये इसमें वो कहना चाह रहा है, इग्नोर करना है। जैसे अगर मान लो छत्तीस साल नौ महीने हैं तो अपने को थर्टी सिक्स ही लेना है, ठीक है ना। सात साल इसमें जैसे दिया है, सात साल नौ महीने हैं तो अपने को सात ही लेना है। तो ऊपर कुछ भी महीने हो, ग्यारह महीने भी हो तो भी छोड़ देना है। पूरा कंप्लीटेड ईयर, यहाँ पे आप देखें कंप्लीटेड ईयर अपने को लेना है। ये इसका पहला पार्ट हो गया। आगे वो कहता है एवरेज सैलरी कैसे लेनी है। एवरेज सैलरी मीन क्या है, here means basic salary plus D A hash. ये डी ए हैश का मतलब क्या है वो नीचे लिखा हुआ है, इसलिए आप ध्यान रखना, हैश टैग लगा हुआ है इसमें। प्लस कमीशन, तीन चीज़ें हो गई। Being a fix percentage on turnover, यानी विक्रय पर अगर आपको कमीशन मिलता है तो लेना है, अदरवाइज नहीं लेना है। Being last ten month average, दस महीनों का एवरेज लेना है। मैंने कहा जब भी एवरेज सैलरी आए तो आप मान के चलें दस महीने का एवरेज होगा। कहाँ से salary? Immediately preceding the month of retirement, जिस दिन आप रिटायर हो रहे हो उससे जस्ट पहले के दस महीने की सैलरी जोड़नी है और दस का भाग देना है तो एवरेज आ जाएगा। क्लियर? तो वो लेना है। If an employ retires on, यानी जैसे वो बता रहा है कि अगर एक, अ, एम्प्लॉय है वो अट्ठारह ग्यारह दो हज़ार उन्नीस को रिटायर हुआ, तो ग्यारहवें महीने में रिटायर हुआ, Then ten month average salary shall be period starting from January 2019 सही बात है, जनवरी से स्टार्ट होगा तो 10 महीने हो गए। एंडिंग ऑन अक्टूबर 2019। रिटायर कब हुआ था? नवंबर में, तो नवंबर से जस्ट पहले महीने हो गया अक्टूबर, और अक्टूबर से जनवरी 10 महीने पीछे के हो गए। जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, 10 महीने। यानी जिस महीने में रिटायर हुआ वो महीना छोड़ दो, उससे पहले के 10 महीने आप सैलरी ले लो तो वो हो जाएगा। अब जैसे दिसंबर में रिटायर होता तो दिसंबर को छोड़ दो उससे पहले, क्योंकि इकतीस बीच में, मंथ बीच में यदि रिटायर हो तो ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। तो ऐसे में दिसंबर छोड़ दिया, उससे पहले के 10 महीने से ले लेंगे। तो इस तरीके से जब भी रिटायर हो उस महीने से जस्ट पहले के 10 महीनों की सैलरी अपने को इसमें ले लेनी है। हैश वाला भी देखते हैं, अभी इसको आगे बढ़ाते हैं थोड़ा सा। ये जो हैशटैग लगा हुआ था डीए के साथ में यहाँ पे, उसका मतलब वो बताना चाह रहा है क्या है। वो कहता है if DA is not formit forming a part of retirement benefit then same shall not be included in the salary for the above purpose, however the DA itself be a taxable. वो ये कहता है कि डीए यहाँ पे, हम इस बात को, मैं यहाँ पे आपको बताऊँ, मैं इसको कहता हूँ डीए सेवा शर्तों में होने पर, under the term of services जिसको बोलते हैं, या formatting a part of retirement benefit. तो अगर डीए के साथ में अपने जो आ, सवाल लिखा हुआ आएगा ना, उसमें ये होगा डीए सेवा शर्तों में है, ऐसा लिखा हुआ हो तो ये हो जाता है डीए हैश। याद कर लो, डीए सेवा शर्तों में हो ऐसा लिखा हो, इंग्लिश में लिखा होगा under the term of services, तो डीए हैश कहलाएगा, या डीए स्टार कहता हूँ मैं इसको, तो डीए स्टार लेना है। और अगर वो सेवा शर्तों में नहीं है तो डीए को नहीं लेना है, बस इतनी सी बात है। यानी डीए स्टार है तो लेना है, डीए स्टार नहीं है तो नहीं लेना है। इतना सा याद आप लोग रख सकते हैं। अब इस पूरी बात को वापस एक बार रिवाइज कर लेते हैं। केस डी को जल्दी से एक बार देख लें। केस डी, जब Gratuity एक्ट लागू नहीं होता है, प्राइवेट कर्मचारी है, रिटायरमेंट पे पैसा मिलता है। तीन बातें हैं, रिसीव्ड 20 लाख और एक बटा दो into completed service into average salary. Completed में फ्रैक्शन को छोड़ देना है और एवरेज सैलरी में 10 महीने की सैलरी लेनी है रिटायरमेंट से जस्ट पहले की, और उसका एवरेज लेना है। ये दोनों पॉइंट हो गए थे। अब हम इसका एग्जाम्पल देखते हैं। ये रहा इलस्ट्रेशन, इसको भी एग्जाम्पल से समझते हैं और अच्छे से। मिस्टर ओल्ड मैन, एक बुढ़े व्यक्ति, retired from his job after 29 years and 6 month service. अब आप यहाँ पे देखें, उन-, उनतीस साल की नौकरी उसने करी, छः महीने ऊपर है, तो इस फ्रैक्शन को छोड़ देना है क्योंकि ये कंडीशन हमारी जो है वो डी कंडीशन है। तो उनतीस साल service and 15 days of service on सत्रह बारह दो हज़ार उन्नीस। तो दिनों में मतलब ये टोटल आप समझे, उनतीस साल छः महीने पंद्रह दिन की उसने नौकरी करी और सत्रह बारह दो हज़ार उन्नीस को रिटायर हो गया, तो रिटायर दो हज़ार उन्नीस में हो रहा है। एंड रिसीव्ड Gratuity अमाउंटिंग चार लाख, उसको Gratuity कितनी मिली है? चार लाख की Gratuity मिली है। His salary at the time of retirement was basic छः हज़ार पर मंथ, यानी इस बार बेसिक सैलरी छः हज़ार रुपये पर मंथ है। डियरनेस अलाउंस बारह सौ रुपये पर मंथ, डीए जो है वो बारह सौ रुपये पर मंथ है। हाउस रेंट अलाउंस यानी एच आर ए दो हज़ार रुपये पर मंथ है। कमीशन ऑन टर्नओवर या जिसको हम बोलते हैं कमीशन ऑन सेल्स वो वन परसेंट है। कमीशन ऑन प्रॉफिट पाँच हज़ार है। ये नहीं लेना होता है अपने को, ये लेना होता है टर्नओवर पे जो परसेंटेज होता है। He got an increment on एक चार दो हज़ार उन्नीस, उसकी तनख्वाह जो है वो एक चार दो हज़ार उन्नीस को बढ़ी है of one thousand per month in basic. तो एक चार को यानी एक अप्रैल को उसकी सैलरी बढ़ गई है एक हज़ार रुपये से बेसिक तनख्वाह। Turnover achieved by S S C one lakh, उसने जो सेल्स की थी जिसपे हमने हमें ये एक परसेंट निकालना है ना, वो ये कहता है कि उसने एक लाख रुपए की सेल्स की थी, तो एक लाख का एक परसेंट दस, एक लाख का एक परसेंट एक हज़ार रुपये हो जाएगा। Calculate his taxable gratuity if he is a, तीन स्थितियाँ दे दी। अगर वो गवर्नमेंट एम्प्लॉय है तो क्या होगा, नॉन गवर्नमेंट एम्प्लॉय है covered by the Gratuity Act है यानी बी कंडीशन होगी, और नॉन गवर्नमेंट एम्प्लॉय है नॉट कवर्ड बाय द आपके पेमेंट Gratuity एक्ट में आता है, तो ये आपकी एक और कंडीशन हो गई। तो आप देखें कौन कौन सी कंडीशन है। पहली चीज़ कि ये रिटायरमेंट पे पैसा मिल रहा है, ये हो गया आपके बी, ये हो गई सी और ये हो गई डी। तीन कंडीशन इसमें अपने बनती हैं। क्यों सही है ना? पहली जो थी वो तो ड्यूरिंग द सर्विस थी, उसके बाद में सेकंड जो थी वो है रिटायरमेंट पे, तो उसमें गवर्नमेंट एम्प्लॉय है तो बी, प्राइवेट Gratuity है मतलब एक्ट लागू होता है तो वो हो गया सी, और प्राइवेट और Gratuity एक्ट लागू नहीं होता है तो डी। तीनों कंडीशन आपको एक साथ ले ली है, बी सी डी। क्लियर? अब आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन में काफ़ी चीज़ें इसमें दे रखी हैं, घबराने की ज़रूरत नहीं है, आराम से सॉल्व हो जाएगा। अब इसका सॉल्यूशन, दो पॉइंट, पहला पॉइंट देखते हैं। वो कहता है यदि गवर्नमेंट एम्प्लॉय है, जो उसकी पहली कंडीशन थी, टैक्सेबल अमाउंट क्या होगी, तो उसका आंसर है nil as per the section दस दस एक। धारा दस दस एक कहती है यदि गवर्नमेंट एम्प्लॉय को रिटायरमेंट पे पैसा मिलता है तो वो सारा का सारा टैक्स फ्री होता है, उस पर कोई टैक्स नहीं लगेगा। नहीं लगेगा तो टैक्सेबल अमाउंट क्या हो जाएगी, निल। पहली कंडीशन सॉल्व कर दी है आप लोगों ने अच्छे तरीके से। आगे बढ़ते हैं, अदर केस। तो अदर केस में दो कंडीशन हमारी बनती है।
ये देखो यहाँ पे मैंने ले ली है केस बी और केस सी। केस बी है 1972 लागू होना और दूसरा है लागू नहीं होना। तो लागू होने पर पंद्रह बट्टे छब्बीस वाला है, लागू नहीं होने पर एक बट्टे दो वाला है। ये दो बातें ऐसे याद रखा करो क्योंकि पहले दो पॉइंट तो फिक्स हो गए, थर्ड पॉइंट में चेंज आता है। पहले में पंद्रह बट्टे छब्बीस into completed year of services, जिसमें छः महीने का ध्यान रखना है, और इंटू मंथली आपके सैलरी होता है, जिसमें भी बेसिक सैलरी और डीए ही लिया जाता है। दूसरी स्थिति जो होती है वो आपकी होती है जिसमें कंडीशन सी, कंडीशन सी में हमारे एक बट्टे दो इंटू कंप्लीटेड सर्विस लेनी है, फ्रैक्शन को भूल जाना है, ध्यान नहीं रखना है, और एवरेज सैलरी से मल्टीप्लाई करना है। तो आप देखिए मुझे याद है, वैसे ही आपको याद होना पड़ेगा कि इस तरीके से सारी चीज़ें आती हैं। और सैलरी का मतलब उसमें बेसिक सैलरी है, डीए स्टार है या जिसको हम हैश बोलते हैं, और कमीशन ऑन सेल्स, तीन चीज़ें लेनी है। चलो अब अपने इसको सॉल्व करते हैं। सिर्फ Gratuity पार्ट को ही हम यहाँ पे सॉल्व कर रहे हैं। तो Gratuity जो है दोनों ही स्थिति में मिली कितनी थी, चार लाख और चार लाख। टेबल में आसान है, लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। Less minimum of the following under section दस दस, दस दस के अंतर्गत जो तीनों में से जो कम है वो आपको लेनी है। पहला पॉइंट है एक्चुअल Gratuity रिसीव्ड, तो दोनों में लिख दिया, इधर चार लाख और इधर चार लाख सेम है। स्टैट्यूटरी अमाउंट यानी मैक्सिमम जिसको हम बोलते हैं बीस लाख और बीस लाख। यहाँ तक आप देखें बहुत सिंपल है, सीधा सीधा लिखना ही होता है क्योंकि ये सारी सीधी बातें दे रखी थी। अब आपके केस बी जो है उसमें पंद्रह बट्टे छब्बीस into completed service into salary per month, ये तीन चीज़ें लेनी है। वहीं आपके दूसरा जो है उसमें एक बट्टा दो लेनी है, कंप्लीटेड सर्विस लेनी है जिसमें फ्रैक्शन का ध्यान नहीं रखना है, into average salary per month लेनी है, ये इसमें अपने को ध्यान रखना है। एवरेज सैलरी का मतलब हो गया दस महीने का सैलरी बट्टे दस होता है, है ना, salary of ten month upon ten. तो ये अपने को कैलकुलेट करना पड़ेगा। ये दो बातें तो अपने फॉर्मूले में हमेशा ही है। कौन सी, पंद्रह बटे छब्बीस इंटू तीस, तीस क्यों हो गया, क्योंकि उसमें फ्रैक्शन का ध्यान रखते हैं, और इसमें हो गया एक बटे दो इंटू उनतीस, क्योंकि इसमें फ्रैक्शन का ध्यान नहीं रखते हैं। ये दो बातें तो क्लियर हो गई। अब अपने को चाहिए सैलरी, सैलरी सात हज़ार दो सौ और ये आठ हज़ार कैसा ही, उसको हम देखते हैं। ये रहा आपके, ये जो आ, यहाँ पे जो आया ना उसके लिए ये है वर्किंग्स फॉर केस बी, यानी जो अपने को वर्किंग नोट लिखना है केस बी के लिए वो हमने यहाँ पे लिया है।
कंप्लीटेड ईयर ऑफ सर्विस तीस हो जाएगा, वो ये कहता है, सही कह रहा है, उनतीस साल और छः महीने से ऊपर हो गया तो अपने को क्या लेना है, तीस ईयर लेना है। Salary here means basic salary लेनी है और डीएनएस अलाउंस लेना है। बेसिक सैलरी छः हज़ार है, उसकी जो लास्ट में जो सैलरी थी वो छः हज़ार थी। एक बार आप देख लें मेरे साथ क्वेश्चन में, पाँच हज़ार रुपये, छः हज़ार रुपये on retirement was the basic salary was six thousand, छः हज़ार, और डीए उसका है बारह सौ रुपये। तो ये दो चीज़ें अपने को इसमें लेनी है, तो छः हज़ार और बारह सौ, सात हज़ार दो सौ, ये दो ही चीज़ें होती है, बेसिक सैलरी और डीए। ये हो गया प्यारे बच्चों, देखो बेसिक सैलरी और डीए टोटल साल। तो ये पूरा फॉर्मूला हमारे पास आ गया ना, पंद्रह बटे छब्बीस दिया हुआ है, तीस साल की सर्विस हो गई और सात हज़ार दो सौ, तो ये अमाउंट निकल के यहाँ पे आ गई एक लाख चौबीस हज़ार छः सौ पंद्रह। तो ये जो एक लाख चौबीस हज़ार छः सौ पंद्रह आती है, तो अब अपने पास ये तीन अमाउंट हो गई। इन तीन अमाउंट में सबसे कम कौन है, तो सबसे कम ये ही है एक लाख चौबीस हज़ार छः सौ पंद्रह। तो इसको अपने को ऊपर ये जो अमाउंट दे रखी है ये इसमें से इसको घटा देंगे, तो घटाने पर पहली स्थिति में आपका आंसर आ जाएगा दो लाख पचहत्तर हज़ार तीन सौ पचासी। ये आपका पहला पॉइंट सॉल्व हो गया। ये आपका है केस जो आ, क्या बोलते हैं ना इसको, केस बी। अब हम आते हैं केस सी में। Case C as per the question C हो गया, वैसे ही नहीं है। तो इसमें आपके क्या होगा कि Gratuity एक्ट लागू नहीं होता है, तो दस महीने की सैलरी निकालनी पड़ेगी। तो इसका वर्किंग नोट भी देखते हैं, बाकी तो बातें सारी ठीक है। ये आठ हज़ार कैसे आए यही तो सीखना है अपने को। मैं इसको वापस यहाँ पे ले आऊँगा, आप एक बार मेरे साथ चलें आगे। ये देखिए आपका केस सी में वर्किंग नोट जो बनेगा वो कंप्लीट। सबसे पहले कंप्लीटेड ईयर ऑफ सर्विस का मतलब ट्वेंटी नाइन ईयर्स होगा, फ्रैक्शन को लेना नहीं है, सही है ना। उसके बाद में salary here means basic salary लेनी है, डीए डीएनएस अलाउंस लेना है और कमीशन ऑन टर्नओवर लेना है। ये इतनी सी बातें अपने को लेनी है। तो अब आपके इसको लेंगे being last ten month of average अपने को करना है। तो अब देखें इसका जो रिटायरमेंट है वो ये रिटायरमेंट कौन से महीने में हुआ था वो अपने देखते हैं। ये यहाँ पे आ जाओ क्वेश्चन में, वो रिटायरमेंट उसका होता है सत्रह बारह यानी दिसंबर 2019 को। दिसंबर में रिटायर हुआ तो नवंबर से पहले से अपने को दस महीने लेने हैं। अच्छा, दूसरी बात और, सैलरी उसकी बढ़ी कब थी वो भी इसमें एक थोड़ा सा ध्यान रखने का है। एक चार दो हज़ार नौ को एक हज़ार रुपये बढ़ी थी। तो आप ये समझें आज अगर छः हज़ार है बढ़ने के बाद, तो इससे पहले कितनी थी, पाँच हज़ार थी। तो ये याद रखनी है। और ये एक अप्रैल से पहले तो पाँच हज़ार थी, अप्रैल के बाद में छः हज़ार हुई है, ये याद रखना है। और कमीशन ये रहा, commission on turnover one percent है और इसका जो टर्नओवर है ये रहा पर मंथ है, एक लाख रुपए पर मंथ है, तो एक लाख का एक परसेंट एक हज़ार हो गया ऐसे, ठीक है। अब अपने आगे बढ़ते हैं।
ये गणित इस तरीके से आपके सामने आएगी। सबसे पहले बेसिक सैलरी, ठीक है, फरवरी और मार्च पाँच हज़ार रुपये, उसके बाद में हर महीने छः छः हज़ार रुपये से लगातार चलती रहेगी नवंबर तक। आप नवंबर, अक्टूबर, सितंबर ऐसे दस महीने फरवरी से शुरू करेंगे तो फरवरी से लेकर नवंबर तक दस महीने हो गए। देखो ये टेबल बहुत अच्छी है, इसमें सारी बातें अपने आप ही आ जाती हैं। दस महीने आप लिख लो, जिस दिन जिस महीने में रिटायर हुए थे उस महीने को छोड़कर पीछे के दस महीने लेने हैं, तो ऐसे दस महीने आप पीछे लिख लो। बेसिक सैलरी चेंज हुई थी तो पहले दो महीने तो हो गई पाँच पाँच हज़ार और उसके बाद में आ गया छः हज़ार। डी ए बारह सौ रुपये पर मंथ के हिसाब से ही चल रहा है तो लगातार बारह सौ रुपये से हो गया। और कमीशन हर महीने एक हज़ार रुपये बनता है तो एक हज़ार से दस महीनों का हो गया दस हज़ार। टोटल इन दस महीनों की जो सैलरी है वो हो गई अस्सी हज़ार। अब हमें average salary of ten month चाहिए तो अस्सी हज़ार बट्टे दस करेंगे तो आपके आ गई आठ हज़ार। आसान है। ये आठ हज़ार आने के बाद में अब अपने पास सारी बातें आ गई हैं। अब आप वापस यहाँ पे आ जाएं। ये रहा हमारा फॉर्मूला, एक बटे दो उनतीस साल सर्विस इंटू आठ हज़ार। ये करेंगे तो आपके आ जाएगा एक लाख सोलह हज़ार रुपये। तीनों में से जो कम है तो कम ये ही है, इसको घटा देंगे तो ये अपने आंसर आ गए। तो ये दोनों ही अपने आंसर हो गए, केस बी और केस सी। तीन दिए थे, case A, case B, case C, तीनों सॉल्व कर दिए। इतना ही क्वेश्चन है, आप देखें बहुत आसानी से हो जाता है। एक बार जब हम करेंगे तो थोड़ा सा मुश्किल लग सकता है, लेकिन आप इस वीडियो को दो बार देखें रट जाएगा, अच्छे तरीके से समझ में आ जाएगा। ये वर्किंग नोट आपको लिखने होते हैं तो ये भी आपको ध्यान रखना है, इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, इस तरह से नोट करते जाएं। उसके बाद में ये फार्मूला दस महीने की सैलरी कैसे निकालते हैं उसकी टेबल आप ऐसे याद कर लो, इसी तरह से टेबल बनानी है दस महीने की तो आपको हो जाएगा। एक और पॉइंट अगला, ये ब्लू पेन से जो मैंने लिखा है वो है while claiming the statutory amount बीस लाख। ये जो आप बीस लाख रुपए मैक्सिमम छूट के लिए लेते हो, अगर कोई व्यक्ति मान लो ऐसा होता है कि जिसने दो नौकरी करी, पहले एक नौकरी करी वहाँ से Gratuity मिली, फिर दूसरी नौकरी करी वहाँ से भी Gratuity मिली, फिर तीसरी नौकरी में चला गया वहाँ से भी, तो लगातार वो Gratuity लेता जा रहा है। तो जितनी भी पीछे Gratuity लेगा वो भी इस बीस लाख में एडजस्ट करते हुए चलना है। जैसे फॉर एग्जांपल मिस्टर एक्स है, उसने क्या किया कि सैलरी जो है वो Gratuity उसको मिली पंद्रह लाख रुपए वो पहले ले चुका है और अब उसको दो लाख रुपए मिलती है, तो पंद्रह लाख इसमें से पहले के कम कर देंगे क्योंकि वो पहले मैक्सिमम जो आ, कम होना था उसमें हो चुका है। तो पहले जितना उसका एग्जेम्प्ट हो चुका होता है, आप उसको ऐसा याद रखें, पहले जितनी Gratuity कभी किसी केस में अगर उसकी कम हो गई है तो वो इस बीस लाख में से घटा दी जाएगी। यानी एक व्यक्ति के जीवन काल में टोटल Gratuity बीस लाख तक उसकी करमुक्त हो सकती है, इतनी सी बात है। तो आप देखें, while claiming the statutory amount any amount earlier claimed as deduction under section ten ten shall be reduced फ्रॉम ट्वेंटी लाख बीस लाख में से उसको घटा दें। तो इसका कंसेप्चुअली बात इतनी सी हुई ना कि अगर कोई व्यक्ति पहले Gratuity ले चुका है तो वो इसमें से कम हो जाएगी। एक व्यक्ति के जीवन काल में जितनी भी Gratuity मिले बीस लाख से ज़्यादा वो एग्जाम्प्ट कभी भी नहीं हो सकती है। अब आते हैं केस ई, लास्ट है ये अपना। केस ई क्या है? Gratuity received after death of employ. अगर किसी एम्प्लॉय की डेथ हो गई है और उसके बाद में उसको यदि इस तरह का कोई पैसा मिलता है तो उसमें सीधा टैक्स पॉइंट हम इसमें देख रहे हैं, ज़्यादा डिटेल नहीं देख रहे हैं। तो वो क्या कहता है, टैक्स पॉइंट मतलब फाइनल पॉइंट इसका है, if gratuity becomes due before the death of the assessee, यानी अगर उसके डेथ होने से पहले ड्यू हो चुकी है, नो मैटर when और होम रिसीव्ड, क्लियर, कब मिली और मिली या नहीं मिली, अगर वो ड्यू पहले हो गई है उसके जीवन काल में व्यक्ति के, बिफोर डेथ है ना, यानी जीवन काल, it shall be taxable in the hand of employee, employee के हाथ में वो टैक्सेबल होगी। Whereas if gratuity becomes due after the death of the assessee, व्यक्ति की मृत्यु हो जाती है और उसके बाद में वो ड्यू होती है, it shall not be taxable, वो टैक्सेबल नहीं होगी, even in the hand of legal heir of the assessee, अगर उसका कोई भी व्यक्ति पीछे जिसको पैसा मिला है उसके लिए टैक्सेबल नहीं होगी। ये आपके केस स्टडी यानी केस फाइव हो गया। पांच स्थितियां हमने आज पढ़ी थी, पांचों स्थितियां आपके सामने क्लियर है। मैं एक बार जल्दी से शॉर्ट रिवीजन दे देता हूँ। Case A, during the service कोई भी एम्प्लॉय हो टैक्सेबल होगा। केस बी, ऑन रिटायरमेंट, तो रिटायरमेंट में गवर्नमेंट एम्प्लॉय की टैक्स नहीं लगेगा, क्लियर। प्राइवेट है, Gratuity एक्ट लागू होता है, यानी पंद्रह बटे छब्बीस कंप्लीटेड सर्विस वाला रूल है। और अगर Gratuity एक्ट लागू नहीं होता है तो एक बटे दो इंटू कंप्लीटेड सर्विस है, फ्रैक्शन को भूल जाना है और इसमें एवरेज सैलरी ली जाती है। तो यानी थर्ड पॉइंट जो होता है तीनों में से कम है वो याद रखना है। और ई केस हो गया आपका जिसमें डेथ के आ, बाद में यदि मिले, अगर ड्यूरिंग मतलब डेथ से पहले अगर ड्यू हो जाता है तब तो टैक्सेबल है, पर आफ्टर डेथ की बात चल रही है तो आफ्टर डेथ यदि मिलता है तो वो टैक्स फ्री होता है। ये पांच बातें Gratuity के बारे में थी, उसका हमने सवाल भी किया, एक अच्छा पूरा कंप्लीट Gratuity रूल है ये। मैं उम्मीद करता हूँ आप लोगों को अच्छे से समझ में आया होगा। क्लास थोड़ी सी लंबी हो गई है पर कोई दिक्कत नहीं है, ये कंप्लीट रूल Gratuity का इसमें आ गया है। ऐसे लगभग अब देखो Income tax का जो सैलरी हेड है वो बहुत बड़ा है, तो उसमें हमारे ये दिक्कत आती है कई बार कि वीडियोस बड़े होंगे, पर कोई दिक्कत नहीं, आप तो देखते रहें, सीखते रहें। सैलरी हेड का एक एक पॉइंट हम अच्छे से देखेंगे। बड़ा हेड है ये, एक चैप्टर एक यूनिट होता है, मैं कई बार बोलता हूँ, तो आप इसको बहुत ध्यान से देखें। Income tax एक बहुत रोचक विषय है, इसलिए आराम से इसको धीरे धीरे सीखते जाएं और एंजॉय करते जाएं और अपना फीडबैक ज़रूर दें, आपको कैसा लग रहा है, आपको समझ में आ रहा है या नहीं आ रहा, कुछ भी अच्छा बुरा लगे तुरंत मुझे बताओ, मैं उसमें कुछ सुधार करने की कोशिश करूँगा। ठीक है प्यारे बच्चों, आज की क्लास को हम यहीं पे समाप्त करते हैं। मेरी तरफ से thanks to all of you जो पूरा वीडियो देख रहे हैं, वो ज़रूर अपना नाम कमेंट में लिख दें तो मुझे पता रहेगा कि हाँ ये बच्चे पूरा वीडियो देख रहे हैं। Thank you very much, bye.